हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं बाल मुकुंद मौर्य और आप देख रहे हैं gyanxp। तो आज के ऑनलाइन टेस्ट में हम डिस्कस करेंगे chapter number six introduction to internet and W W W पे आधारित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये चैप्टर काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से कई सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आज का टेस्ट स्टार्ट करने से पहले हम कुछ बेसिक पॉइंट डिस्कस करेंगे, जैसे कि इंटरनेट क्या है या नेटवर्क क्या है, इसका विकास किस तरह से हुआ, इस तरह के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे जिनको हम पहले डिस्कस कर लेंगे। इसके बाद आज का ऑनलाइन टेस्ट स्टार्ट करेंगे। तो अगर आप ट्रिपल सी या यूपीपीसीएल जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे साथ डेली आठ बजे इस ऑनलाइन टेस्ट में जुड़ सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे नेटवर्क क्या होता है। नेटवर्क एक इंटरकनेक्टेड कंप्यूटर्स का समूह या ग्रुप होता है जिसको हम बोलते हैं नेटवर्क। और नेटवर्क में कंप्यूटर्स को कनेक्ट करने के लिए दो तरह के मीडियम का इस्तेमाल किया जाता है। एक होता है केबल, मींस वायर के माध्यम से आप कंप्यूटर्स को आपस में जोड़ सकते हैं, या फिर वायरलेस के माध्यम से कंप्यूटर्स को या नेटवर्किंग डिवाइस को आपस में जोड़ा जा सकता है। तो अगर नेटवर्क की बात आती है तो ये होता है इंटरकनेक्टेड कंप्यूटर्स का एक समूह या ग्रुप जिसको हम नेटवर्क बोलते हैं। अब बात आती है कि नेटवर्क की जरूरत क्या है, आवश्यकता क्या है। तो यहाँ पे आप इन चार पॉइंट्स में समझ पाएंगे। सबसे पहले है रिसोर्स शेयरिंग। मान लीजिए आपके ऑफिस में एक प्रिंटर है और आपके ऑफिस में दस अलग-अलग कंप्यूटर्स पे लोग काम करते हैं। इस तरह से ये मान लेते हैं प्रिंटर है और इस तरह से कई सारे कंप्यूटर्स हैं जो आपके ऑफिस में लगे हैं, लेकिन आपके ऑफिस में सिर्फ एक प्रिंटर है। आप चाहते हैं कि ये सारे लोग इस प्रिंटर का इस्तेमाल कर पाए, तो ये तभी पॉसिबल होगा जब आप अपने ऑफिस के सभी कंप्यूटर्स को नेटवर्क के माध्यम से एक दूसरे से कनेक्ट करेंगे। इसके बाद इस प्रिंटर को शेयर किया जा सकता है इन बाकी कंप्यूटर्स के साथ। ये सभी कंप्यूटर्स यहाँ पे अपने प्रिंट आउट इस पर्टिकुलर प्रिंटर पे भेज सकते हैं। तो इस तरह से जो भी रिसोर्सेज होते हैं उनको हम नेटवर्क के माध्यम से साझा कर सकते हैं या शेयर कर सकते हैं। दूसरी अगर हम जरूरत की बात करें तो ये होता है रिलायबिलिटी, मींस विश्वसनीयता। अब ये इसका पॉइंट यहाँ पे क्यों आता है विश्वसनीयता? जैसे मान लीजिए आपके ऑफिस में दस अलग-अलग कंप्यूटर्स पे काम होता है और यहाँ पे कुछ डेटा जनरेट हो, होता होगा, तो आप अगर अपने डेटा को सिक्योर बनाना चाहते हैं, सुरक्षित बनाना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, इनको किसी मेन सर्वर पे स्टोर करेंगे। और आप चाहें तो वहां पे मल्टीपल सर्वर्स भी बना सकते हैं ताकि जो आपका डेटा है वो एक तरह से सुरक्षित रहे। जब आप मल्टीपल जगह आप अपना डेटा रखेंगे तो हो सकता है कोई एक सर्वर डाउन हो जाए या एक सर्वर कोई कंप्रोमाइज हो जाए या हैक हो जाए, तो आपका डेटा जाहिर सी बात है अगर कई अलग-अलग लोकेशंस पे स्टोर करके रखा गया होगा तो वो सेफ रहेगा, सुरक्षित रहेगा। इस तरह से आपका डेटा लॉस नहीं होगा। तो नेटवर्क के माध्यम से हमें रिलायबिलिटी मींस विश्वसनीयता मिलती है। और अगला है कॉस्ट फैक्टर। जो नेटवर्क होता है कॉस्ट फैक्टर काफी कम कर देता है। जैसे कोई इंफॉर्मेशन है आप किसी एक दूसरे के साथ साझा करना चाहते हैं, शेयर करना चाहते हैं, तो अगर आप इंटरनेट या नेटवर्क का इस्तेमाल करते हैं तो आपकी उस इंफॉर्मेशन को ट्रांसफर करने की या ट्रांसमिट करने की जो कॉस्ट होगी वो काफी कम हो जाती है। जैसे सिंपल अगर आप कोई लेटर पोस्ट करते हैं ज़ाहिर सी बात है उसमें काफी ज्यादा खर्च आएगा और प्लस उसमें टाइम भी काफी लगेगा। अगर आप किसी को मेल के थ्रू उसी मैसेज को भेजते हैं तो आपको पता है फ्री ऑफ कॉस्ट जाएगा और उसमें कम टाइम लगेगा, आप इमीडिएट किसी को मैसेज भेज सकते हैं, फॉरवर्ड कर सकते हैं। तो यहाँ पे कॉस्ट और टाइम दोनों की बचत होती है। और अगला पॉइंट है कम्युनिकेशन मीडियम। एक संचार का सबसे अच्छा साधन होता है, सबसे सस्ता साधन होता है और रियल टाइम पे आप यहाँ पे कम्युनिकेट कर सकते हैं। चाहे आप यहाँ पे वीडियो कॉल करिए या फिर वॉइस कॉल करिए या फिर आप मैसेज कर सकते हैं। तो यहाँ पे संचार के लिए इंटरनेट या नेटवर्क सबसे सस्ता और अच्छा साधन है। ये कुछ मेन पॉइंट्स हैं जिससे हमें पता चलता है कि नेटवर्क की क्या जरूरत है, क्या आवश्यकता है। ओके, तो अब हम अगला पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं, evolution of networking. Means network का विकास किस तरह से हुआ या कहां से हुआ। तो आप सभी ने इसके बारे में सुना होगा आरपानेट, और इसको डेवलप किया गया था 1969 में। अब यहां से एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वर्ल्ड का सबसे पहला नेटवर्क कौन सा था? तो ये आरपानेट विश्व का सबसे पहला नेटवर्क था जिसको 1969 में यूएस डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस ने इसको डेवलप किया था। अब यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आरपानेट का पूरा नाम क्या है? तो इसका फुल फॉर्म होता है advance research project agency network. आप इसको याद कर लीजिए, कई अलग-अलग एग्जाम में आरपानेट का फुल फॉर्म पूछा जा चुका है। ओके, तो अब हम देखेंगे अगला पॉइंट, और अगला पॉइंट यहाँ पे ट्रांसमिशन मीडियम। अगर हम नेटवर्क एस्टेब्लिश करना चाहते हैं तो जाहिर सी बात है हमें ट्रांसमिशन मीडियम की आवश्यकता होगी, मीडिया की आवश्यकता होगी, जिसके माध्यम से हम एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में डेटा ट्रांसमिट कर सकते हैं या इंफॉर्मेशन को ट्रांसमिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे कई अलग-अलग मीडिया का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि सबसे पहले ट्विस्टेड पेयर। आप सभी ने देखा होगा कुछ केबल्स होते हैं इस तरह से जिसमें दो वायर्स होते हैं इस तरह से, इसको हम बोलते हैं ट्विस्टेड पेयर। अब यहां से एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ट्विस्टेड पेयर की मोटाई कितनी होती है, तो ये वन एम एम इसकी मोटाई होती है। ओके, अगला एक ट्रांसमिशन मीडिया होता है कोएक्सियल केबल। इसको आप सभी ने देखा होगा, जो डिश टीवी में इस्तेमाल होने वाला केबल होता है वो कोएक्सियल केबल होता है। इसके माध्यम से डेटा को ट्रांसमिट किया जा सकता है, तो ये भी एक मीडियम है। और अगला मीडिया है इंफ्रारेड। इसके माध्यम से भी डेटा या इंफॉर्मेशन को सेंड किया जा सकता है। इसी तरह से रेडियो वेव, माइक्रोवेव, सैटेलाइट, ये ऐसे मीडिया होते हैं जिनके माध्यम से नेटवर्क को स्टैब्लिश किया जा सकता है, डेटा को एक मशीन से दूसरी मशीन तक भेजा जा सकता है। तो ये पॉइंट्स काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहीं से कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। ओके, अब हम बात कर लेते हैं कुछ कंपोनेंट्स की या डिवाइसेस की जिनका हम नेटवर्क स्टैब्लिश करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। यहां से भी कई सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, जैसे कि सबसे पहला डिवाइस है मॉडेम। मॉडेम एक ऐसा डिवाइस होता है जो हमें टेलीफोन लाइन से अपने कंप्यूटर को कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और मॉडेम का काम होता है एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में कन्वर्ट करना और डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में कन्वर्ट करना। मींस ये मॉड्यूलेटर एंड डीमॉड्यूलेटर का काम करता है।
और अगला यहाँ पे डिवाइस है जिसको बोलते हैं आरजे फोर्टी फाइव कनेक्टर। जब हम किसी ट्विस्टेड पेयर को अपने पीसी के साथ या स्विच के साथ या हब के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं तो एक कनेक्टर की आवश्यकता होती है। जैसे आप अपने लैपटॉप को चार्जिंग के लिए आप प्लग करते हैं तो उसके लिए हमें एक प्लग पॉइंट चाहिए होता है। उसी तरह से यहाँ पे जो हमारा वायर होता है, ट्विस्टेड पेयर होता है, उसको अपने पीसी से या लैन कार्ड से कनेक्ट करने के लिए कनेक्टर की आवश्यकता होती है, जिसको बोलते हैं आरजे फोर्टी फाइव कनेक्टर। और अगला डिवाइस है यहाँ पे एनआईसी कार्ड, जिसको बोलते हैं नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। इसको लैन कार्ड के नाम से भी जाना जाता है, इसको ईथरनेट कार्ड के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पे अगर आप लैन कनेक्ट करते हैं, मींस अगर आप अपने कंप्यूटर को नेटवर्क के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं तो आपके पीसी में, आपके लैपटॉप में, डेस्कटॉप में एनआईसी कार्ड होना चाहिए। और अगला डिवाइस है हब, स्विच, गेटवे। इनको हम आगे डिस्कस करने वाले हैं डिटेल में, कहां पे किसका क्या इस्तेमाल किया जाता है। रिपीटर, तो ये ऐसे डिवाइसेस हैं जिनको नेटवर्क स्टैब्लिश करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और अगला पॉइंट है network topology and types. Network topology की बात करें तो ये होता है कि आप अपने कंप्यूटर्स को नेटवर्क से कनेक्ट करने के लिए किस तरह का अरेंजमेंट करेंगे। एक तरह का अरेंजमेंट होता है कि आपस में कंप्यूटर्स किस तरह से या किस ऑर्डर में कनेक्ट होंगे, जिसको हम बोलते हैं टोपोलॉजी। तो यहाँ पे मुख्यतः छह अलग-अलग तरह के टोपोलॉजीज होते हैं जिनका हम इस्तेमाल करते हैं नेटवर्क को स्टैब्लिश करने के लिए। स्टार टोपोलॉजी कुछ इस तरह की होती है, जैसे यहाँ पे इस जगह पे हब या स्विच का इस्तेमाल किया जाएगा, इसके बाद यहाँ पे कंप्यूटर्स को आपस में कनेक्ट किया जा सकता है। ये मान लीजिए पीसी वन है, पीसी टू है, पीसी थ्री है और पीसी फोर है। यहाँ पे हब या फिर स्विच में से किसी का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ये हो गया स्टार टोपोलॉजी। अगर हम रिंग टोपोलॉजी की बात करें तो सिंपल जैसा कि इसका नाम है कुछ इस तरह से होता है, रिंग की तरह से, और यहाँ पे कंप्यूटर्स आपस में एक तरह से सीरियल ऑर्डर में जुड़े होते हैं एक दूसरे से के साथ। और यहाँ पे जो डेटा ट्रांसमिट होता है वो किसी एक ही डायरेक्शन में होता है। रिंग टोपोलॉजी में डेटा हमेशा एक ही डायरेक्शन में ट्रांसमिट होता है और यहाँ पे कौन सा सिस्टम कब डेटा ट्रांसमिट कर सकता है वो डिपेंड करता है यहाँ पे टोकन किसके पास है। तो यहाँ पे टोकन रिंग का सिस्टम चलता है, जिस कंप्यूटर के पास टोकन होगा वो इस रिंग पे अपना डेटा भेज सकता है। जब ये अपना पूरा डेटा भेज देगा उसके बाद जिसको भी अगले चांस में डेटा भेजने की जरूरत होगी उसको ये टोकन पास कर देगा। इसके बाद इस कंप्यूटर के पास परमिशन होगी कि वो अपना डेटा इस रिंग पे डाल सकता है। हमेशा जो डेटा है वो एक ही डायरेक्शन में फ्लो होता है। यहाँ पे बाई डायरेक्शन मींस दोनों डायरेक्शन में डेटा फ्लो नहीं होता है। ओके, अगला यहाँ पे टोपोलॉजी है बस टोपोलॉजी। तो बस टोपोलॉजी की अगर हम बात करें तो कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर होता है। मान लीजिए ये हमारी मेन लाइन है और यहाँ पे कई सारे कंप्यूटर इस तरह से कनेक्टेड हैं। तो ये हो गया बस टोपोलॉजी। अब यहाँ पे जो मेन लाइन होती है ये हमारे कंप्यूटर्स हो जाएंगे। बस टोपोलॉजी का जो अरेंजमेंट होता है कुछ इस तरह का होता है। और बस टोपोलॉजी में इन दोनों जगह पे टर्मिनेटर का इस्तेमाल किया जाता है। दोनों डायरेक्शन में मींस जो हमारी मेन लाइन होती है उसके दोनों एंड पे टर्मिनेटर का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये हो गया बस टोपोलॉजी। और अगली टोपोलॉजी हो जाएगी ट्री टोपोलॉजी। ट्री टोपोलॉजी का कुछ स्ट्रक्चर इस तरह से होता है, जैसे यहाँ पे कुछ कंप्यूटर्स हैं इस तरह से, जैसे कि इसका नाम है ट्री टोपोलॉजी, उसी तरह का इसका नेटवर्क स्ट्रक्चर होता है। मींस इस ऑर्डर में कंप्यूटर्स को आपस में कनेक्ट किया जाता है। और अगली टोपोलॉजी है मेश टोपोलॉजी। मेश टोपोलॉजी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जितने भी कंप्यूटर्स होते हैं वो सभी के सभी कंप्यूटर्स एक दूसरे के साथ डायरेक्ट केबल के माध्यम से कनेक्ट होते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे इस स्ट्रक्चर में देखेंगे जितने भी कंप्यूटर्स हैं वो सभी एक दूसरे के साथ डायरेक्ट केबल के माध्यम से कनेक्टेड हैं। ये हो गया मेश टोपोलॉजी। मेश टोपोलॉजी सबसे खर्चीली टोपोलॉजी होती है क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ केबल्स आप देख रहे हैं कि सबसे ज्यादा इस्तेमाल होते हैं और इसी वजह से ये सबसे सुरक्षित और सिक्योर टोपोलॉजी मानी जाती है क्योंकि हर एक कंप्यूटर डायरेक्ट केबल के माध्यम से कनेक्ट है। तो यहाँ पे जिसको भी डेटा भेजना है वो डायरेक्ट सिंगल अपने केबल के माध्यम से भेजता है, किसी और लाइन से इसको डेटा भेजने की जरूरत नहीं होती है। बहुत ही रेयर केसेस में अगर कहीं पे लाइन बिजी है, कोई कनेक्शन ब्रेक होता है, उस केसेस में ये अल्टरनेटिव रूट लेके डेटा को भेजता है। अदरवाइज हमेशा ये डेडिकेटेड लाइंस जो होती हैं उनका इस्तेमाल करता है डेटा को भेजने के लिए। तो जाहिर सी बात है अगर हमें डेटा यहां से यहां भेजना है तो ये इस लाइन को यूज करेगा और उस केस में आपको पता है किसी और के पास डेटा नहीं पास हो रहा है, डायरेक्ट सोर्स टू डेस्टिनेशन आ रहा है। इट मींस यहाँ पे डेटा को हैक करने की या इसमें किसी भी प्रकार की जो सिक्योरिटी इश्यूज होते हैं वो होने के चांसेस ना के बराबर होते हैं। इसी वजह से मेश टोपोलॉजी को सबसे ज्यादा सिक्योर माना जाता है। और दूसरा यहाँ पे इसकी जो स्पीड होती है वो सबसे ज्यादा होती है क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ केबल्स ज्यादा होते हैं, डेडिकेटेड लाइंस होते हैं। तो जाहिर सी बात है यहाँ पे जो ट्रैफिक होगा वो बिल्कुल ना के बराबर होगा, कभी भी किसी भी टाइम एक नोड दूसरे नोड को डेटा भेज सकता है। और अगली एक टोपोलॉजी है जिसको बोलते हैं हाइब्रिड टोपोलॉजी। तो अगर हम स्टार और रिंग को आपस में कनेक्ट करते हैं तो इस तरह की जो टोपोलॉजी बनेगी उसको हम बोलेंगे hybrid topology. Means hybrid topology में star, tree, bus, mesh, ring, इन सभी टोपोलॉजी के कॉम्बिनेशन होता है जिसको बोलते हैं हाइब्रिड टोपोलॉजी। ओके, तो अब हम बात कर लेते हैं टाइप्स ऑफ नेटवर्क, क्योंकि यहां से कई सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, इस वजह से मुझे लगा इन पॉइंट्स को एक बार फिर से रिवीजन करने की जरूरत है। हालांकि मैंने triple C new syllabus online classes में चैप्टर वाइज सभी टॉपिक्स को काफी डिटेल में डिस्कस किया है। अगर आपने इस प्लेलिस्ट के वीडियोस देखे होंगे तो आपको याद आ रहा होगा इन सभी टॉपिक्स को मैंने काफी डिटेल में एग्जांपल के साथ एक्सप्लेन किया है। तो अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ नेटवर्क। तो मुख्यतः चार तरह के नेटवर्क होते हैं, लैन, मैन, वैन और पैन। तो अगर हम लैन की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है लोकल एरिया नेटवर्क। एक ऐसा नेटवर्क होता है जिसको एक किलोमीटर की रेंज में बिछाया जाता है, किसी एक बिल्डिंग में, किसी एक ब्लॉक में, किसी एक ऑफिस में, किसी एक यूनिवर्सिटी में, किसी एक फैक्ट्री में सेटअप किए जाने वाले नेटवर्क को हम बोलते हैं लैन, लोकल एरिया नेटवर्क।
और अगला है मैन, जिसको बोलते हैं मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। और इसका अगर हम एग्जांपल की बात करें तो किसी एक सिटी के अंदर सेटअप किया जाने वाला नेटवर्क जो होता है उसको बोलते हैं मैन। और इसका सबसे बढ़िया एग्जांपल होता है केबल टीवी नेटवर्क। जो केबल टीवी नेटवर्क होता है, आप देखते हैं उसको किसी एक सिटी के अंदर बिछाया जाता है, वहां पे एक इंडिविजुअल कोई ऑपरेटर होता है, तो ये सबसे बढ़िया एग्जांपल होता है मैन का। और अगला है वैन। वैन किसी एक कंट्री में, किसी ग्लोब पे, किसी एक पर्टिकुलर रीजन पे सेटअप किए जाने वाले नेटवर्क को हम बोलते हैं वैन, वाइड एरिया नेटवर्क। और अगला है पैन, ये होता है पर्सनल एरिया नेटवर्क और इसका उदाहरण होता है ब्लूटूथ। आप देखते होंगे आजकल कई अलग-अलग तरह के गैजेट्स होते हैं जिनको हम पहनते हैं, जैसे कि हमारी स्मार्ट वॉच या फिर ब्लूटूथ डिवाइस जिससे हम बात करते हैं। इस तरह के जो गैजेट्स होते हैं वो ब्लूटूथ के माध्यम से आपस में एक दूसरे के साथ कनेक्ट रहते हैं और ऐसे नेटवर्क को हम बोलते हैं पर्सनल एरिया नेटवर्क। तो ये हो गया टाइप्स ऑफ नेटवर्क। ओके, तो आई होप आप सब रेडी होंगे। तो देखेंगे आज का सबसे पहला क्वेश्चन और इन सभी क्वेश्चंस के राइट आंसर क्या है आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिएगा। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, प्रोग्राम और स्टोरेज स्पेस साझा करने के लिए कई कंप्यूटर एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं, यह किसका उदाहरण है? इंटीग्रेटेड सिस्टम, इंटरकनेक्शन, नेटवर्क या फिर उपरोक्त सभी। बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नेटवर्क। तो अब हम देखेंगे अगला क्वेश्चन और अगला क्वेश्चन है मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर डिवाइस कौन सा है? अभी अभी मैंने एक्सप्लेन किया, तो जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। और आप सभी हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके triple C new syllabus complete course नाम की एक प्लेलिस्ट है, यहां से आप सिलेबस कंप्लीट करते रहिए, साथ में प्रैक्टिस करते रहिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मॉडम। मॉडम एक ऐसा डिवाइस होता है जो कि एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में और डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में कन्वर्ट करता है। और अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा उपकरण दो प्रणालियों को जोड़ने के लिए उपयोग किया जाता है, खासकर तब जब सिस्टम विभिन्न प्रोटोकॉल का उपयोग करते हैं। क्वेश्चन काफी सिंपल है, बस थोड़ा सा इसकी लैंग्वेज को घुमा फिरा के पूछा गया है। तो जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, रिपीटर, गेटवे, ब्रिज या फिर हब। तो आइए इस बारे में हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं। जैसे रिपीटर एक नेटवर्किंग डिवाइस का इस्तेमाल किया जाता है, खासतौर पे रिंग टोपोलॉजी में। जब हमारे केबल की लेंथ बढ़ जाती है, मींस 100 मीटर या इससे ऊपर की रेंज में हमेशा रिपीटर का इस्तेमाल किया जाता है। रिपीटर एक तरह से सिग्नल को रीजनरेट करने का काम करता है। जैसे हमारे पास ये केबल है, जब इसकी लेंथ एक पर्टिकुलर रेंज के बाद इसमें जो जाने वाले सिग्नल्स होते हैं उनकी क्वालिटी डाउन होने लगती है, डिक्रीज होने लगती है, तो यहाँ पे रिपीटर का इस्तेमाल किया जाता है और ये आगे की लाइन में सिग्नल्स को रीजनरेट करके भेजता है। तो ये सिग्नल को एम्पलीफाई नहीं करता है। मान लीजिए यहाँ पे कुछ इस तरह का सिग्नल का पैटर्न आ रहा है, इसी सेम सिग्नल पैटर्न को ये आगे रीजनरेट करके भेज देता है। तो ये सिग्नल्स को रीजनरेट करता है, ना कि एम्पलीफाई। तो ये हो गया रिपीटर। दूसरा होता है गेटवे। गेटवे का काम होता है जब अलग-अलग टोपोलॉजीज पे काम करने वाली लाइंस को आपस में कनेक्ट करना है तो उसके लिए हम गेटवे का इस्तेमाल करते हैं।
और अगला नेटवर्किंग डिवाइस है ब्रिज। ब्रिज का हम तब इस्तेमाल करते हैं जब सिमिलर प्रोटोकॉल्स पे काम करने वाली लाइंस को आपस में कनेक्ट करना होता है या किसी एक बड़ी लाइन को छोटी लाइंस में डिवाइड करना होता है, तो उसके लिए हम ब्रिज का इस्तेमाल करते हैं। और अगला है हब। हब एक तरह का ब्रॉडकास्ट डिवाइस होता है जिसको हम स्टार टोपोलॉजी में हमेशा इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ से भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि हब किस तरह का डिवाइस है, ब्रॉडकास्टिंग या यूनिकास्टिंग। तो देखिए यहाँ पे जो स्टार टोपोलॉजी होता है उसमें हमेशा दोनों में से कोई एक इस्तेमाल किया जाता है, या तो हब या फिर स्विच। अगर हम हब की बात करें तो ये ब्रॉडकास्ट एक डिवाइस होता है। ब्रॉडकास्ट का मतलब होता है यहाँ पे मान लीजिए जितने भी सिस्टम्स कनेक्टेड होंगे, अब मान लीजिए हमारे पास सिस्टम वन है और ये सिस्टम है फाइव। अगर सिस्टम वन सिस्टम फाइव को कोई डेटा भेजना चाहता है और यहाँ पे हब का इस्तेमाल किया गया है, तो जो भी सिस्टम वन डेटा भेजेगा ये डेटा बाकी सभी के पास भेज दिया जाएगा। इसी को बोलते हैं ब्रॉडकास्टिंग डिवाइस। तो हब क्या है, एक ब्रॉडकास्ट डिवाइस है। जबकि स्विच की बात करें तो ये होता है यूनिकास्ट डिवाइस और इसका भी हम रिंग टोपोलॉजी में इस्तेमाल करते हैं। अब यूनिकास्ट का मतलब ये होता है कि डेटा जिसके लिए भेजा गया है डायरेक्ट उसी के पास जाएगा, बाकी अदर नेटवर्क से कनेक्टेड जो डिवाइसेस होते हैं उनके पास वो डेटा नहीं जाएगा। ओके, तो आई होप समझ में आ चुका होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, गेटवे, जिसका इस्तेमाल किया जाता है अलग-अलग प्रोटोकॉल्स पे काम करने वाली नेटवर्क्स को आपस में कनेक्ट करने के लिए। और अगला है निम्नलिखित में से कौन सा संचार मोड दो तरफा यातायात का समर्थन करता है लेकिन एक समय में केवल एक दिशा में? Simplex, half duplex, full duplex, bi direction. तो तीन तरह के कम्युनिकेशन मोड होते हैं। सबसे पहला होता है सिंप्लेक्स, दूसरा होता है हाफ डुप्लेक्स और तीसरा होता है फुल डुप्लेक्स। अब ये किस तरह से काम करते हैं ये आप देख लीजिए। अगर हम सिंप्लेक्स का इस्तेमाल करते हैं, आपस में दो डिवाइस अगर कम्युनिकेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे डेटा हमेशा एक ही डायरेक्शन में फ्लो होता है। और अगर हम सिंप्लेक्स के उदाहरण की बात करें तो इसका सबसे बेटर एग्जांपल है रेडियो या फिर टीवी, क्योंकि यहाँ पे सिग्नल सिर्फ एक ही डायरेक्शन में आते हैं। मींस आपका जो टीवी या रेडियो होता है वो सिग्नल्स को रिसीव करता है, वो भेजता नहीं है। तो ये किसका उदाहरण हो गया, सिंप्लेक्स का। तो ये कम्युनिकेशन मोड तीन अलग-अलग तरह के हैं, सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स। हाफ डुप्लेक्स की बात करें तो इसमें जो डेटा ट्रांसमिशन होता है वो दोनों डायरेक्शन में होता है, मींस इधर भी होता है और इधर भी होता है, लेकिन यहाँ पे एक कंडीशन होती है, एक समय पे एक ही डायरेक्शन में डेटा ट्रांसमिट होता है। तो ये हो गया हाफ डुप्लेक्स। और इसके अगर हम उदाहरण की बात करें तो ये होता है वॉकी टॉकी। अगर आपने देखा होगा लोगों को बात करते हुए, तो जब हम इस पे बात करते हैं तो जो एक साइड से जो बंदा बोलता है अगला पर्सन उसे सुनता है। जब वो अपनी बात कंप्लीट कर लेता है तो बोलता है ओवर एंड आउट। तो इसका मतलब यही होता है कि मैंने अपनी पूरी बात रख दी है, अब आप अपनी तरफ से बात कीजिए या उसका रिप्लाई दीजिए। इसी वजह से ओवर एंड आउट का इस्तेमाल किया जाता है ताकि अगले को पता चले कि मैंने अपनी पूरी बात कंप्लीट कर ली है।
और अगला कम्युनिकेशन मोड है फुल डुप्लेक्स। इसमें सेम टाइम पे दोनों डायरेक्शन में डेटा ट्रांसमिट होता है और इसका बेटर एग्जांपल है फोन। मोबाइल फोन का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आप दोनों डायरेक्शन से एक साथ अगर बोलते हैं तो दोनों को आवाज सुनाई पड़ती है। तो ये फुल डुप्लेक्स का एक उदाहरण हो गया। तो I hope समझ में आ चुका होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हाफ डुप्लेक्स, क्योंकि यहाँ पे लिखा है लेकिन एक समय में केवल एक दिशा में। और अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे धीमी प्रेषण मींस ट्रांसमिशन स्पीड किसकी है? Twisted pair, coaxial cable, microwave, optical fibre. और इसी तरह से यहाँ पे सबसे अधिक ट्रांसमिशन स्पीड किसकी है उस बारे में भी पूछा जा सकता है। तो अगर हम सबसे मैक्सिमम स्पीड की बात करें तो ये होता है फाइबर ऑप्टिक केबल, जिसकी स्पीड या डेटा ट्रांसमिशन स्पीड सबसे ज्यादा होती है। और अगर हम सबसे कम की बात करें तो ट्विस्टेड पेयर की स्पीड सबसे कम होती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option A, twisted pair. आज काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे जो कि नेटवर्क और इंटरनेट से रिलेटेड है और इसी तरह के कई सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन किसी नेटवर्क में सबसे महत्वपूर्ण या शक्तिशाली कंप्यूटर है? Desktop, network server, network client या फिर डेटा सेंटर। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नेटवर्क सर्वर सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर होता है। और अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन वायरलेस लैन का नुकसान है? और वायरलेस लैन को शॉर्ट में लिखते हैं डब्ल्यू लैन। अब देखिए वायरलेस लैन में क्या होता है, जो डेटा होता है वो धीमी गति से ट्रांसमिट होता है। दूसरा है यहाँ पे जो एरर रेट होती है वो ज्यादा होता है, मींस यहाँ पे उच्च त्रुटि दर होती है इसके अंदर वायरलेस लैन के अंदर, क्योंकि यहाँ पे कई अलग-अलग तरह के वेरिएशंस हो सकते हैं। जैसे कोई दीवार पड़ती है या कुछ स्ट्रक्चर पड़ता है तो यहाँ पे जो वायरलेस डेटा ट्रांसमिशन स्पीड होती है इनकी वजह से कम हो जाती है, जिसकी वजह से यहाँ पे जो एरर रेट होता है वो काफी बढ़ जाता है। और अगला है विभिन्न कंप्यूटर से प्रसारण को बाधित करना, मींस यहाँ पे क्या है कि एक दूसरे को ये डिस्टर्ब भी कर सकते हैं। अगर कई सारे अलग-अलग तरह के नेटवर्क उस एरिया में है तो वो एक दूसरे को क्लैश करना स्टार्ट कर देते हैं, तो ये भी एक समस्या हो सकती है। दूसरी एक समस्या होती है कि सभी को वायरलेस माध्यम से कनेक्ट होने की सुविधा उनके अंदर अवेलेबल होनी चाहिए, तभी वो एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ऊपर के सभी, ये सभी नुकसान होते हैं डब्ल्यू लैन के, मींस वायरलेस लैन के। और अगला क्वेश्चन है, निम्न में ब्लूटूथ किसका उदाहरण है? जल्दी से बताइए। Local area network, virtual private network, personal area network या फिर वाइड एरिया नेटवर्क। अभी अभी मैंने एक्सप्लेन किया था, तो जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा।
बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C personal area network. और अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस तकनीक का उपयोग सिंगल लाइन पर एक से अधिक कॉल भेजने के लिए किया जाता है? अब इसको पहले एक एग्जांपल के साथ समझ लीजिए। यहां पे और यहां पे एक डिवाइस लगा है। अब ये दोनों एक सिंगल केबल के माध्यम से कनेक्ट हैं और यहाँ पे कई सारे अलग-अलग केबल्स हैं, कई अलग-अलग इनपुट्स आ रहे हैं और यहाँ से कई अलग-अलग आउटपुट्स आ रहे हैं। अगर हम इसको इनपुट मानते हैं और इसको आउटपुट मान लेते हैं, मींस यहाँ से कॉल्स रिसीव हो रही, मल्टीपल कॉल्स रिसीव हो रही हैं और जिसको हमें भेजना है एक सिंगल लाइन के माध्यम से। और उसके बाद हमें यहाँ पे इनको स्प्लिट करना है, जैसे कॉल वन है, टू है, थ्री है, फोर है, इस तरह से हमें वन टू थ्री फोर में आगे स्प्लिट भी करना है। तो इसके लिए इस्तेमाल होता है मल्टीप्लेक्सिंग। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यहाँ पे मल्टीप्लेक्सर इस्तेमाल होता है इन दोनों एंड्स पे, और इसी का इस्तेमाल करके हम मल्टीपल कॉल्स को एक सिंगल लाइन के माध्यम से, सिंगल केबल के माध्यम से एक जगह से दूसरी जगह भेज सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मल्टीप्लेक्सिंग। और अगला क्वेश्चन है, वाईफाई किसका उपयोग करता है? रेडियो तरंगे, सूक्ष्म तरंगे जिसको बोलते हैं माइक्रोवेव्स, या फिर वायरलेस लाइन, या फिर इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बताइए वाईफाई किसका इस्तेमाल करता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, रेडियो तरंगे, मींस रेडियो वेव्स का इस्तेमाल होता है वाईफाई में। और अगला क्वेश्चन है, नेटवर्क डिवाइस किस टोपोलॉजी में एक ही केबल से जुड़े होते हैं? कौन सा ऐसा टोपोलॉजी है जिसमें नेटवर्किंग जो डिवाइस होते हैं वो सभी एक ही केबल से जुड़े होते हैं? बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बस। और अगला है, ईथरनेट पते में कितने बिट्स होते हैं? ये क्वेश्चन एक और तरह से पूछा जा सकता है। इसमें पूछा जा सकता है कि मैक एड्रेस कितने बिट का होता है या मैक एड्रेस का साइज क्या है। और यहाँ पे इस क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा के पूछा गया, इसमें ईथरनेट पते में कितने बिट होते हैं इस तरह से पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 48 बिट्स का होता है। ये याद रख कर लीजिए, काफी पॉपुलर क्वेश्चन है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। और यहाँ पे जो मैक एड्रेस होता है वो फिजिकल एड्रेस होता है, किसी भी मशीन का फिजिकल एड्रेस होता है मैक एड्रेस, जो कि NIC card means network interface card के साथ में इनबिल्ड रहता है। और ये मैन्युफैक्चरर जो होता है वो मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पे मैक एड्रेस को स्टोर कर देता है लैन कार्ड के साथ में या फिर एनआईसी कार्ड के साथ में। तो अगला क्वेश्चन है, नेटवर्क पर उपकरणों को आपस में जोड़ने की व्यवस्था को क्या कहा जाता है? प्रोटोकॉल, नेटवर्किंग, लैन या फिर टोपोलॉजी?
बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी टोपोलॉजी। नेटवर्क पर कंप्यूटर को आपस में जोड़ने की व्यवस्था को क्या कहते हैं? टोपोलॉजी। और अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा नेटवर्किंग डिवाइस फ़िज़िकल लेयर पर कार्य करता है? अब यहाँ पे अगर लेयर्स की बात आती है तो यहाँ पे नेटवर्किंग मॉडल्स इस्तेमाल होते हैं। एक होता है ओएसआई मॉडल और दूसरा होता है टीसीपी आईपी मॉडल। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है ओएसआई मॉडल से रिलेटेड। ओएसआई मॉडल में टोटल सेवन लेयर्स होते हैं। अब ये कौन कौन से लेयर्स होते हैं उनके नाम अगर आप याद करना चाहते हैं तो मैं आपको एक शॉर्ट फॉर्मूला बता देता हूं। आप इस फॉर्मूले को कहीं पे नोट डाउन कर लीजिएगा, सभी लेयर्स के नाम याद हो जाएंगे। A P S T N D P, ये बार बार मैं कई बार अपने वीडियोस में बता चुका हूं। अगर आप इस पर्टिकुलर वर्ड को याद कर लेते हैं तो आपको सारे लेयर्स के नाम याद हो जाएंगे, प्लस इनका ऑर्डर भी याद हो जाएगा। तो यहां से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली लेयर होती है फिजिकल लेयर और सबसे अंतिम लेयर होती है जिसको बोलते हैं सातवीं लेयर, ये होती है एप्लीकेशन लेयर। तो होगी physical layer, data link layer, network layer, transport layer, session layer, presentation layer और एप्लीकेशन लेयर। इस तरह से आप इन सातों लेयर्स को याद कर सकते हैं। अब इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इसमें पूछा गया है निम्न में से कौन सा नेटवर्किंग डिवाइस फ़िज़िकल लेयर पे कार्य करता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रिपीटर जो होता है वो फ़िज़िकल लेयर पे कार्य करता है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो अब आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है एन्क्रिप्शन और डिक्रिप्शन किस लेयर का कार्य है? Session layer, presentation layer, transport layer या फिर नेटवर्क लेयर। तो अगर आपने CCC New Syllabus की वीडियोस देखे होंगे तो आपको ये सारे टॉपिक काफी डिटेल में मिल जाएंगे, क्योंकि मैंने वहां पे इन सभी टॉपिक्स को काफी डिटेल में एक्सप्लेन किया, लेयर्स के बारे में बताया, कौन से लेयर पे कौन सा नेटवर्किंग डिवाइस काम करता है, किस लेयर का क्या काम होता है, ये सारी चीजें मैंने काफी डिटेल में एक्सप्लेन की। इसी वजह से मैं आप सभी से बार बार बोलता हूं, अगर आप एक बार यहां से सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे तो आपके लिए ये सारे क्वेश्चंस बहुत इजी हो जाएंगे। ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, प्रेजेंटेशन लेयर पे एन्क्रिप्शन और डिक्रिप्शन का कार्य होता है। तो अब हम देखेंगे अगला क्वेश्चन, बॉड रेट या बॉड दर क्या है, जल्दी से बताइए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मींस प्रति सेकंड सिग्नल चेंज होने का जो रेट होता है उसको हम बोलते हैं बॉड रेट या बॉड दर। और अगला क्वेश्चन है कौन सी टोपोलॉजी सुरक्षा मजबूत और ट्रैफिक कारक को समाप्त करती है। अभी अभी मैंने एक्सप्लेन किया था टोपोलॉजीज के बारे में और इसको मैंने काफी डिटेल में एक्सप्लेन भी किया था। तो जल्दी बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, स्टार, मेश, बस या फिर रिंग।
कौन सी टोपोलॉजी सुरक्षा, मजबूत और ट्रैफिक कारक को समाप्त करती है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मेश टोपोलॉजी। अभी अभी मैंने एक्सप्लेन किया था, यहाँ पे सिक्योरिटी होती है, मजबूत कनेक्शंस होते हैं क्योंकि एक दूसरे के साथ डायरेक्टली कनेक्शंस के माध्यम से कनेक्ट होते हैं, तो यहाँ पे डिसकनेक्टिविटी की बहुत ही कम चांसेस होते हैं। दूसरा है ट्रैफिक यहाँ पे ना के बराबर होता है क्योंकि सारे जो कंप्यूटर्स होते हैं, डिवाइसेस होते हैं, एक सिंगल केबल के माध्यम से एक दूसरे के साथ डायरेक्ट कनेक्ट होते हैं। और अगला क्वेश्चन है, दो अलग प्रकार के नेटवर्क को जोड़ने के लिए किसका उपयोग करेंगे? तो I hope आप सभी को पता होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, क्योंकि मैंने अभी अभी इन सभी डिवाइसेस के बारे में डिटेल में एक्सप्लेन किया है। ब्रिज, रूटर, रिपीटर, गेटवे। अब देखिए यहाँ पे नया एक नेटवर्किंग डिवाइस आया है रूटर। रूटर का काम होता है कि जो डेटा पैकेट्स होते हैं उनको सोर्स टू डेस्टिनेशन किस रास्ते से भेजना है, कौन सा ऐसा रास्ता है जिस पे ट्रैफिक कम है जिससे हमें पर्टिकुलर पैकेट को सोर्स टू डेस्टिनेशन भेजना है, ये डिसीजन लेने का काम करता है रूटर। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी, गेटवे का इस्तेमाल किया जाता है दो अलग प्रकार के नेटवर्क को आपस में जोड़ने के लिए। और अगला क्वेश्चन है, ब्रिज ओएसआई मॉडल की किस परत पर कार्य करता है? और ओएसआई का फुल फॉर्म होता है ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन। ओएसआई एक नेटवर्किंग मॉडल है जिसमें टोटल सेवन लेयर्स होती हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option D, data link layer. Bridge data link layer पे कार्य करता है। और अगला क्वेश्चन है, डीएचसीपी सर्वर क्लाइंट को क्या प्रदान करता है? और यहाँ पे डीएचसीपी का फुल फॉर्म एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो आप इसको भी याद कर लीजिए। इसका फुल फॉर्म होता है डायनेमिक होस्ट कॉन्फ़िगरेशन प्रोटोकॉल। और इसका काम क्या होता है, ये जो नेटवर्क से कनेक्टेड डिवाइसेस होते हैं उनको आईपी असाइन करता है, ऑटोमेटिकली आईपी असाइन करने का काम करता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, आईपी एड्रेस। ये क्या करता है, सर्वर से क्लाइंट को आईपी प्रदान करने का काम करता है। डीएचसीपी एक सर्वर होता है जो कनेक्टेड नेटवर्क से कनेक्टेड जितने भी क्लाइंट पीसीज होते हैं या क्लाइंट डिवाइसेस होते हैं उन सभी को रैंडमली ऑटोमेटिक आईपी असाइन करता है, जो कि एक डायनेमिक आईपी होता है। और अगला क्वेश्चन है, आईपी सिक्स पते का आकार क्या है? तो दो तरह के आईपी एड्रेस इस्तेमाल होते हैं, एक होता है आईपीवी फोर और एक होता है आईपीवी सिक्स। और IPv4 ऑलमोस्ट इसकी जो रेंज है वो फिनिश होने वाली है, जिसकी वजह से IPv6 का चलन स्टार्ट हो चुका है। और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 128 बिट। IPv6 पते का जो साइज होता है 128 बिट होता है, और अगर हम IPv4 की बात करें तो ये 32 बिट का होता है।
और अगला क्वेश्चन है, नेटवर्क में बैंडविड्थ का क्या अर्थ है? जैसे कि बॉड रेट पूछा गया है, उसी तरह से यहाँ पे एक दूसरा क्वेश्चन आया है, नेटवर्किंग में बैंडविड्थ का क्या कार्य है या बैंडविड्थ का क्या अर्थ है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, संचार चैनलों की संचरण क्षमता। इसका मतलब होता है ट्रांसमिशन कैपेसिटी। जिस माध्यम से या मीडियम से आप डेटा ट्रांसमिट कर रहे हैं उसमें मैक्सिमम डेटा एक साथ कितना भेजा जा सकता है, उसकी कैपेसिटी क्या है, जिसको बोलते हैं नेटवर्क बैंडविड्थ। और अगला क्वेश्चन है, संदेश भेजने के लिए एक कनेक्शन उन्मुक्त विश्वसनीय सेवा प्रदान करता है। अब देखिए कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनको इंग्लिश में आपको समझना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे कंप्यूटर एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको हो सके तो आप उसे इंग्लिश में पढ़ें तो ज्यादा बेटर या आपको आसानी से समझ में आएगा, क्योंकि जब हम उन क्वेश्चंस को हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं तो वो काफी अजीब सा क्वेश्चन बनता है, उसको समझने में काफी प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में पूछे गए संदेश भेजने के लिए कनेक्शन उन्मुख means connection oriented reliable service for sending messages. तो इनमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? मींस कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल की बात की गई। कौन सा ऐसा यहाँ पे प्रोटोकॉल है जो कनेक्शन ओरिएंटेड है? इस तरह का भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, निम्न में से कौन सा प्रोटोकॉल कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, TCP, transmission control protocol एक कनेक्शन ओरिएंटेड प्रोटोकॉल होता है। जबकि अगर हम यूडीपी या आईपी की बात करें तो ये दोनों जो प्रोटोकॉल्स होते हैं वो कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल्स होते हैं। अब कनेक्शन ओरिएंटेड क्या होता है ये आप समझ लीजिए। जैसे मान लीजिए हमारे पास एक डेटा भेजना है सिस्टम ए से सिस्टम बी के पास, और यहाँ पे कुछ नेटवर्क हैं जिसमें कई सारे नेटवर्क इस तरह से कंप्यूटर्स कनेक्टेड हैं जिनके माध्यम से हमारा डेटा यहाँ पे ट्रांसमिट होना है कुछ इस तरह से। अब अगर हम यहाँ पे डेटा ट्रांसमिशन के लिए देखें तो कई सारे पाथ बन रहे हैं। अब ये डेटा किसी भी पाथ के माध्यम से ए टू बी भेजा जा सकता है। अगर हम यहाँ पे टीसीपी का इस्तेमाल करते हैं तो ये क्या करेगा, सबसे पहले ए टू बी एक पाथ स्टेब्लिश कर लेगा। मान लीजिए यहाँ से डेटा ये भेजता है इस लाइन के थ्रू, इस लाइन के थ्रू और इस लाइन के थ्रू। तो जब तक A to B data transmit नहीं हो जाता है, मींस जितना अमाउंट ऑफ डेटा है वो पूरा का पूरा डेटा इसी रूट से ट्रांसमिट होगा, इसको बोलते हैं कनेक्शन ओरिएंटेड। तो टीसीपी क्या है, कनेक्शन ओरिएंटेड है, इसी वजह से सबसे ज्यादा विश्वसनीय प्रोटोकॉल माना जाता है, इसी वजह से इंटरनेट में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और इसके साथ में आईपी प्रोटोकॉल का भी हम इस्तेमाल करते हैं। तो टीसीपी आईपी हमेशा एक साथ में इस्तेमाल होते हैं।
अब अगर हम बात करें यूडीपी की, तो यूडीपी एक कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल होता है, मींस यहाँ पे ए टू बी डेटा भेजना है, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि हमेशा जो पाथ एस्टेब्लिश हो रहा है उसी पाथ से हमें डेटा भेजना है। ये किसी भी पाथ को कभी भी चेंज कर सकता है। हो सकता है जब पहली फ्रेम भेजा जा रहा है या पहला पैकेट भेजा जा रहा है वो इस रूट से भेजा जाए, दोबारा से अगर लगता है कि यहाँ पे कोई कंजेशन है तो ये रूट चेंज कर देता है और किसी दूसरे रूट के माध्यम से ए टू बी डेटा भेजना शुरू कर देता है। तो यूडीपी क्या है, कनेक्शन लेस प्रोटोकॉल है। लेकिन अगर हम टीसीपी और यूडीपी की बात करें तो यूडीपी की जो डेटा ट्रांसमिशन स्पीड होती है वो ज्यादा होती है, क्योंकि ये कभी भी पाथ बदल लेता है। हो सकता है टीसीपी ने जो पाथ सेलेक्ट किया हो वो ट्रांसमिशन स्पीड में सबसे कम स्पीड दे रहा हो, लेकिन एक बार पाथ एस्टेब्लिश होने के बाद पूरा का पूरा डेटा उसी के माध्यम से भेजना है। जबकि यूडीपी क्या करता है, हमेशा शॉर्टेस्ट पाथ सेलेक्ट करता है और ऐसा पाथ खोजता रहता है जिसके माध्यम से आसानी से और तेज गति से डेटा भेजा जा सके। तो देखिए यूडीपी का इस्तेमाल हमेशा किया जाता है जब हम कॉन्फ्रेंसिंग करते हैं या वीडियो स्ट्रीमिंग करते हैं, तो उस टाइम पे जो प्रोटोकॉल इस्तेमाल होता है वो होता है यूडीपी, और सिंपल संचार कम्युनिकेशन के लिए हम इस्तेमाल करते हैं टीसीपी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो I hope समझ में आ चुका होगा यूडीपी और टीसीपी में क्या डिफरेंस होता है। और अगला क्वेश्चन है, किस टोपोलॉजी के लिए मल्टी पॉइंट कनेक्शन की आवश्यकता होती है? तो ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बस, जिसमें मल्टी पॉइंट कनेक्शन की आवश्यकता होती है। तो अगला क्वेश्चन है, आईपी पते के किस वर्ग में डिफॉल्ट रूप से सबसे अधिक होस्ट पते उपलब्ध हैं? तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से भी कई सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। देखिए अगर हम आईपी पते की बात करें, मींस आईपी एड्रेस की बात करें, तो इनको कई अलग-अलग क्लासेस में डिवाइड किया गया है, जैसे कि ए, बी, सी, डी और ई। तो यहाँ पे डी जो होता है वो मल्टीकास्ट या ब्रॉडकास्ट के लिए रिजर्व रहता है, इसकी आईपीस को पब्लिकली इस्तेमाल नहीं किया जाता है। और यहाँ पे नेटवर्क मेंटेनेंस के लिए ये रिजर्व क्लास होती है, इसको भी पब्लिकली इसके आईपी, इस क्लास की आईपीस को इस्तेमाल नहीं किया जाता है। ए, बी और सी के आईपीस को पब्लिकली इस्तेमाल किया जाता है, सिस्टम्स को असाइन किया जाता है। अगर हम इसके साइज की बात करें तो जो आईपीवी4 होता है 32 बिट का होता है। यहाँ पे एक एक बाइट के चार अलग-अलग भाग होते हैं, मींस यहाँ पे 8 बिट हो जाएंगे, 8 बिट यहाँ पे होगा, 8 बिट यहाँ पे होगा, 8 बिट यहाँ पे होगा। और अगर हम इसी तरह से बी की बात करें तो यहाँ पे भी कुछ इसी तरह का स्ट्रक्चर होगा, यहाँ पे भी 4 होंगे। इसको मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं ताकि आपको समझ में आए। अगर इस क्वेश्चन को किसी भी क्लास से रिलेटेड पूछ लिया जाए तो आप उसका आराम से आंसर दे पाएंगे। तो इसको समझ लीजिए। यहाँ पे जो हमारा आईपी एड्रेस होता है उसमें नेटवर्क आईडी और होस्ट आईडी दो चीजें होती हैं। तो जो क्लास ए होता है इसमें जो नेटवर्क आईडी होता है वो 8 बिट का होता है, मींस नेटवर्क आईडी सिर्फ यहाँ पे इस जगह पे इस्तेमाल किया जाएगा, मींस 8 बिट का होगा तो इस ब्लॉक को यूज किया करेगा। और बाकी जितने होंगे वो सभी के सभी होस्ट आईडी होंगे। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है 24 बिट का होता है होस्ट आईडी, जबकि नेटवर्क आईडी होता है 8 बिट का। क्लास ए में 24 बिट का होता है होस्ट आईडी, जबकि नेटवर्क आईडी होता है 8 बिट का। इससे आपको याद हो जाएगा। अगला है यहाँ पे क्लास बी। अगर हम क्लास बी की बात करें तो यहाँ पे नेटवर्क आईडी, नेटवर्क आईडी ये 16 बिट का होता है और यहाँ पे जो होस्ट आईडी होता है वो आप यहाँ से देख सकते हैं ये 16 बिट का हो जाएगा। यहाँ पे होस्ट आईडी और होस्ट आईडी, क्योंकि 32 बिट में अगर 16 बिट नेटवर्क आईडी हो जाएगा तो जाहिर सी बात है ये 16 बिट का हो जाएगा। और अगर हम क्लास डी की बात करें तो यहाँ पे अगर हम इसको थोड़ा सा क्लियर कर लेते हैं क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से कई सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और अगर हम क्लास डी की बात करें तो अगर आप इसको देखेंगे तो यहाँ पे चार ब्लॉक होंगे, यहाँ पे नेटवर्क आईडी आएगा, यहाँ पे भी नेटवर्क आईडी आएगा और यहाँ पे भी नेटवर्क आईडी आएगा और ये होस्ट आईडी होगा। तो ये हो जाएगा 24 बिट का जो नेटवर्क आईडी हो जाएगा और इसके बाद बचे हुए जो 8 बिट होंगे ये होस्ट आईडी हो जाएंगे। तो सबसे कम होस्ट आईडी किसमें होते हैं? क्लास डी में। सबसे ज्यादा होस्ट आईडी किसमें होते हैं? क्लास ए में। ओके, तो आई होप समझ में आ चुका होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। आईपी पते के किस वर्ग मींस किस क्लास में डिफॉल्ट रूप से सबसे अधिक होस्ट पते होते हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सबसे ज्यादा पते होते हैं। अब यहां से पूछा जा सकता है कि होस्ट एड्रेस कितने बिट का होता है क्लास ए में, तो ये 24 बिट का होता है। यहां से नेटवर्क के बारे में पूछा जा सकता है कि नेटवर्क आईडी क्लास ए में कितने बिट का होता है, तो ये 8 बिट का होता है। ओके, तो आज के टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन था। उम्मीद करते हैं इससे काफी कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो प्लीज हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा आज का ये टेस्ट कैसा लगा। ये कुछ ई बुक्स हैं जो कि हमारी वेबसाइट gyanxp डॉट कॉम पे अवेलेबल हैं, आप चाहे तो इनको ले सकते हैं। gyanxp डॉट कॉम पे आपको ट्रिपल सी का पूरा कंप्लीट सिलेबस मिल जाएगा, video lectures, study material, model paper, mock test, ये सारी चीजें हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल हैं, तो आप यहां से भी तैयारी करते रहिए। ओके, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन ऑन करें ताकि जब भी हमारी कोई लाइव क्लास या लाइव टेस्ट स्टार्ट होती है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और आप हमारे साथ डेली 8 बजे इस ऑनलाइन टेस्ट में जुड़ सकते हैं। और आप चाहें तो हमें व्हाट्सएप पे फॉलो कर सकते हैं, आप हमें इंस्टा पे फॉलो कर लीजिए। इंस्टा पे फॉलो करने के लिए हमारा आईडी है, इंस्टा आईडी है gyanxp। आप चाहें तो हमें फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पे हमें सर्च कीजिए gyanxp टाइप करके। तो मिलते हैं अगले ऑनलाइन टेस्ट में, तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.